Fact number one.
अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि आसमान से पानी की बारिश हो रही है, लेकिन क्या आपने कभी आसमान से मछलियों की बारिश होती हुई देखी है? तो ऐसा ही कुछ हुआ है तेलंगाना के जगतियल कस्बे में, जहां बारिश के दौरान आसमान से मछलियों की बारिश होने लगी। अब सोचने वाली बात यह है कि आखिर आसमान से मछलियों की बारिश कैसे हो सकती है? तो फ्रेंड्स, ऐसी घटनाएं हो सकती हैं और ऐसी घटना तभी होती है जब जलीय जीव जैसे मेंढक, केकड़े और मछलियां वाटर स्पाउट्स यानी कि जल बवंडर में फंसकर आसमान में चली जाती हैं और जब वो बवंडर खत्म हो जाता है तो वह जीव जमीन पर गिरने लगते हैं।
Fact number two.
क्या आपको पता है कि गुजरात सरकार कैनाल सोलर प्रोजेक्ट बना रही है? इस प्रोजेक्ट के माध्यम से गुजरात की 19,000 किलोमीटर लंबी नर्मदा की छोटी नदियों पर सोलर प्लेटें लगाई जा रही हैं, जिससे एक मेगावाट बिजली हर साल पैदा होगी और नदियों पर सोलर प्लेटें लगी होने के कारण 9 लाख लीटर पानी गर्मी में उड़ेगा नहीं। यह प्रोजेक्ट शुरू हो चुका है और इस प्रोजेक्ट से करोड़ों रुपए की बिजली हर महीना मिलेगी।
Fact number three.
भाई लोग, जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि 19वीं शताब्दी में हैजा महामारी काफ़ी तेज़ी से फैल रही थी और इसी कारण हैजा महामारी से पीड़ित व्यक्तियों को दफना दिया जाता था। लेकिन इनमें से बहुत से ऐसे लोग भी होते थे जिनको यह बीमारी नहीं होती थी, केवल छोटी-मोटी बीमारी होती थी और वह बेहोश होते थे और उनको हैजा पीड़ित समझकर दफना दिया जाता था। अब हैजा महामारी के दौरान लोगों में जिंदा दफन होने का डर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था और इसी से बचने के लिए लोगों ने कई सेफ्टी डिवाइस बनाई, जिनमें से एक था सेफ्टी कॉफिन। इन कॉफिन में अंदर की ओर एक रस्सी लगी होती थी और बाहर की ओर एक घंटी लगी होती थी। अगर कोई इंसान कॉफिन में जिंदा दफन कर दिया गया है तो उस रस्सी के माध्यम से वह घंटी बजाता था, जिससे लोग उसको आकर बाहर निकाल लेते थे और उसकी जान बच जाती थी।
Fact number four. तो
तो भाई लोग, अगर हमारे या आपके घर में थोड़ी देर के लिए लाइट चली जाती है तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन सोचिए कि अगर किसी हॉस्पिटल में कुछ घंटों के लिए लाइट चली जाए तो क्या होगा। तो ऐसा ही कुछ हुआ था बारां जिले के सबसे बड़े शहीद राजमल मीणा सिटी हॉस्पिटल में, जहां रात के समय में घंटों तक बिजली नहीं रहती है और बिजली ना होने के कारण इमरजेंसी वार्ड में मरीजों का जो इलाज है वो डॉक्टर और नर्स जो हैं वो मोबाइल टॉर्च की मदद से करते हैं। और कमाल की बात बताऊं, लाइट जाने के बाद सारे वार्ड में जनरेटर चालू करके पावर सप्लाई पहुंचा दी जाती है, लेकिन इमरजेंसी वार्ड में बिजली के बैकअप की कोई व्यवस्था नहीं होती है।